नमस्कार Doston, स्वागत है आपका Automobile Gyan के एक और फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, जब भी आप एक नई बाइक या नई कार खरीदने के बारे में सोचते हैं तो आपको उस बाइक या कार की एक्चुअल स्पेसिफिकेशंस भले ही ना पता हो कि उसमें कैसा ट्रांसमिशन सिस्टम है, क्लच कौन सा यूज हुआ है, इंजन कितने सीसी का है, लेकिन आपको ये ज़रूर पता होता है कि आसपास उसे कितने लोग यूज़ कर रहे हैं, मार्केट में इसे कितने ज़्यादा लोग परचेज करते हैं हर साल या हर महीने। दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर रहा है, जो फाइनेंशियल ईयर 2017-18 अभी पास हुआ है, उसमें जो इंडिया की top 10 most selling cars रही हैं वो कौन सी हैं, इनकी कितनी यूनिट सेल हुई हैं टोटल इस ईयर में, इनका price क्या था और इनके इंजन की capacity क्या है। दोस्तों, इस सीरीज में सबसे पहला नाम आता है मारुति की ऑल्टो का। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक फाइनेंशियल ईयर 1 अप्रैल से शुरू होता है और नेक्स्ट ईयर के 31 मार्च को एंड हो जाता है। यानी कि जो फाइनेंशियल ईयर 1 अप्रैल 2017 को स्टार्ट हुआ था वो 31 मार्च 2018 को एंड हुआ। दोस्तों, इस ड्यूरेशन में ऑल्टो की जो टोटल सेलिंग यूनिट्स रही हैं वो 2,58,539 रही हैं। इसमें जो इंजन यूज हुआ है वो 800 सीसी का है और इसका जो एक्स शोरूम price है, इसके बेसिक वेरिएंट का जो price है वो 2,51,000 है। दोस्तों, सीरीज में दूसरे नंबर पर नाम आता है मारुति की डिजायर का। इसकी सेलिंग यूनिट्स की बात करें तो टोटल 2,40,124 यूनिट सेल हुई थी। इसके बेसिक वेरिएंट का जो एक्स शोरूम price है वो 5,56,000 है। दोस्तों, इसमें दो तरह के वेरिएंट्स आते हैं, एक पेट्रोल इंजन वेरिएंट और एक डीजल इंजन वेरिएंट। दोस्तों, इसमें जो पेट्रोल इंजन यूज हुआ है वो 1197 सीसी का है और कंपनी इसका mileage 22 kmpl होने का दावा करती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इसमें जो डीजल इंजन यूज हुआ है वो 1248 सीसी का है और कंपनी इसका mileage 28.4 kmpl होने का दावा करती है। दोस्तों, सीरीज में तीसरे नंबर पर नाम आता है मारुति सुजुकी की बलेनो का। इसकी टोटल 1,90,480 यूनिट सेल हुई थी। दोस्तों, इसका जो पेट्रोल वेरिएंट है उसका जो इंजन है वो भी सेम डिजायर की तरह ही है, यानी कि उसकी capacity भी उतनी ही है 1197 सीसी। और जो डीजल वेरिएंट वाला इंजन है वो भी सेम डिजायर की तरह ही है, यानी कि 1248 सीसी। दोस्तों, mileage की बात करें तो पेट्रोल वेरिएंट का जो mileage है वो 21.4 kmpl, जबकि डीजल वेरिएंट का mileage 27.4 kmpl है। इसके price की बात करें तो इसका एक्स शोरूम price जो न्यू दिल्ली में है वो 5,35,872 रुपीज है, जो कि इसके सबसे बेसिक वेरिएंट का price है। दोस्तों, सीरीज में चौथे नंबर पर नाम आता है मारुति की स्विफ्ट का। इसकी टोटल 1,75,928 यूनिट सेल हुई थी। दोस्तों, इस बात करें इसके price की तो इसका जो स्टार्टिंग price है, बेसिक price 4,99,000 रुपीज है। दोस्तों, बात करें इसकी इंजन की तो इसकी इंजन की capacity पावर, टॉर्क, इसका mileage सब कुछ डिजायर के बराबर ही है, यानी कि डिजायर में और स्विफ्ट में सिर्फ लुक वाइज डिफरेंस है। दोस्तों सीरीज में पांचवें नंबर पर नाम आता है मारुति की वैगनआर का। बात करें इसके सेलिंग यूनिट्स की तो इसकी टोटल 1,68,644 यूनिट सेल हुई थी। दोस्तों इसमें जो इंजन यूज हुआ है वो 998 सीसी का है, जो कि एक 3 सिलेंडर इंजन है। इसका कोई डीजल वेरिएंट नहीं है, इसमें सिर्फ पेट्रोल वेरिएंट ही आता है और कंपनी इसके पेट्रोल वेरिएंट का mileage 20.51 kmpl होने का दावा करती है, जबकि अगर आप यूज करते हैं CNG तो कंपनी इसका mileage 26.51 kmpl होने का दावा करती है। दोस्तों लिस्ट में छठे नंबर पर नाम आता है Hyundai की ग्रैंड i10 का। Hyundai की जो ग्रैंड i10 है इसकी टोटल सेलिंग यूनिट्स 1,51,000 के अराउंड रही हैं। दोस्तों इसके जो सबसे बेसिक वेरिएंट का price है वो 4,69,000 रुपीस है, जो कि इसका ex showroom price New Delhi में है। इसका जो इंजन है वो 1197 सीसी का है, जिसे हम इन जनरल 1.2 लीटर बोलते हैं। दोस्तों लिस्ट में सातवें नंबर पर नाम आता है मारुति की ही वितारा ब्रेजा का। बात करें इसकी सेलिंग यूनिट्स की तो इसकी टोटल 1,48,000 के अराउंड यूनिट सेल हुई थी। आप देख सकते हैं कि इसकी सेलिंग यूनिट्स जो हैं वो ग्रैंड i10 के लगभग बराबर ही हैं, थोड़ी सी कम है, मतलब 2-3 थाउजेंड का डिफरेंस है, जो कि कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। अगर 2-3 थाउजेंड कार्स की सेलिंग और हो जाती वितारा ब्रेजा की तो ये ग्रैंड i10 को पीछे छोड़ देती। इसमें जो इंजन यूज हुआ है वो 1248 सीसी का है। मैं आपको बता दूं कि इसमें कोई पेट्रोल वेरिएंट अवेलेबल नहीं है। दोस्तों इसका जो mileage है वो 24.3 kmpl तक है। बात करें इसके price की तो इसका जो स्टार्टिंग price है, इसके बेसिक वेरिएंट का price 7,28,000 है। दोस्तों सीरीज में 8वें नंबर पर नाम आता है Hyundai की इलाइट i20 का। इसकी टोटल सेलिंग यूनिट्स जो रही हैं वो 1,23,000 के अराउंड रही हैं, जो कि आप देख सकते हैं कि वितारा ब्रेजा से काफ़ी कम है, लगभग 25,000 का डिफरेंस है। इसमें जो इंजन यूज़ हुआ है वो 1197 सीसी का है। और बात करें इसकी price की तो इसका जो बेसिक वेरिएंट का price है वो 5,35,000 रुपीज़ है। इसी तरह सीरीज में 9वें नंबर पे नाम आता है Hyundai की ही क्रेटा का। इसकी जो टोटल सेलिंग यूनिट्स रही हैं वो 1,07,000 के अराउंड रही हैं। बात करें इसकी इंजन की तो इसमें जो इंजन यूज हुआ है वो 1591 सीसी का है, जिसे हम इन जनरल 1.6 लीटर बोलते हैं। इसका जो स्टार्टिंग price है वो 9,29,000 रुपीज है। दोस्तों सीरीज के सबसे एंड में यानी कि 10वें नंबर पर नाम आता है मारुति की ही सेलेरियो का। इसकी टोटल 95,000 के अराउंड यूनिट सेल हुई थी। बात करें इसके इंजन की तो इसमें एक 998 सीसी का इंजन यूज हुआ है, जिसे हम इन जनरल 1.0 लीटर या 1 लीटर बोल देते हैं।
इसका जो mileage है वो अगर पेट्रोल पे आप यूज़ करते हैं तो 23 kmpl और अगर आप CNG पे यूज़ करते हैं तो 31.8 kmpl तक मिल सकता है, जैसा कि कंपनी ने दावा किया है। तो इसके बेसिक वेरिएंट का price 4,20,000 रुपीज़ है। दोस्तों सभी कार्स के जो price हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं वो इनके लोअर वेरिएंट के price हैं, यानी कि इसके नीचे इनका कोई वेरिएंट नहीं है जो कि इससे कम price में आपको मिल जाए। और ये सभी price ex showroom New Delhi में है, यानी कि अगर आप ऑन रोड की बात करेंगे तो आपको इसमें 50,000 टू 80,000 रुपीज़ एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। आशा करता हूँ कि एक नई कार परचेज करने में ये वीडियो आपको काफ़ी हद तक हेल्पफुल होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो Like और Share जरूर करें और Automobile की दुनिया से जुड़ी और भी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमसे फेसबुक और ट्विटर पर जुड़ना चाहते हैं तो हमारे Facebook page को Like करें और हमारे Twitter page को फॉलो करें। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।